तो भाई काफ़ी लंबे टाइम के बाद प्रोजेक्ट इलिक्सर का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जो कि android 14 बेस्ड है। और ये क्या रोम आपको स्टेबल मिलती है या फिर नहीं, इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। और K20 Pro के लिए इसका अपडेट आया तो इसके ऊपर ही रिव्यू स्टार्ट करेंगे। बट अगर आप चैनल पे नए हैं तो भाई प्लीज सब्सक्राइब कर सकते हो। सबसे पहले तो अबाउट फोन पेज काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल आपको देखने को मिल जाता है। जो वर्जन है वो 4.2 आपको मिलेगा। एंड्रॉयड वर्जन के अंदर देखोगे तो यहाँ पर भी आपको ये ऑफिशियल अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा। अप्रैल 2024 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच है, एलिक्सर वर्जन 4.2 अगेन यहाँ पर भी मेंशन्ड है। उसके बाद जो कर्नल है वो वेफल्स आपको देखने के लिए मिलेगा एंड इसमें कर्नल एसयू सपोर्टेड है। और यहाँ पर आइकॉन्स देखोगे ना भाई, ये भी आपके अपडेट हो चुके हैं। सिनलिक स्टेटस आपका यहाँ पर आपको एनफोर्सिंग देखने को मिलता है। सबसे पहले रोम के स्मूथनेस की बात करें तो यहाँ पर जो रोम है वो काफी ज्यादा स्मूथ आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे कोई मेजर इश्यूज आपको नहीं आने वाले। और यहाँ पे आप एनिमेशंस भी चेक कर सकते हो, कुछ इस तरीके से रैम मैनेजमेंट वगैरह भी आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। सो एनिमेशंस के मामले में और यहाँ पर जो है इम्प्लीमेंटेशन जो आपको मिलती है ना हैप्टिक्स वगैरह की, वो भी काफी अच्छी है। बाय the way ये जो लॉन्चर है ना, ये आपको पिक्सल लॉन्चर देखने को मिल जाता है। उसके बाद वॉलपेपर एंड स्टाइल में देखोगे तो यहाँ पर आपको ये सारे जो है वॉलपेपर्स वगैरह का सेक्शन मिलता है। थीम्ड आइकॉन है, ऐप ग्रिड्स का ऑप्शन रहेगा। तो ज्यादा चेंजेस नहीं मिलते, जो कि आपको पता ही है, क्योंकि ये जो लॉन्चर है ना, ये स्टॉक लॉन्चर आपको मिलता है पिक्सल का। और यहाँ पर वैसे जो क्लॉक्स वगैरह है ना, वो आप अप्लाई कर सकते हो। काफी सारी क्लॉक्स हैं एओएसपी वाली। भाई ये जो रोम है वो एओएसपी बेस्ड है, बट यहाँ पर जो आपको कैमरा है ना वो शाओमी का देखने के लिए मिल जाता है। फोर के सिक्सटी एफ पी एस में आप चेकआउट कर सकते हो। ये जो कैमरा है वो लाइका का कैमरा आपको मिलता है। लाइका के साथ आपको जो मोड्स वगैरह हैं वो मिल जाएंगे। उसके बाद ये सारे जो है K20 Pro के स्टॉक फीचर्स भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं यहाँ पर कर्नल एसयू के अंदर चलूँ तो देख सकते हो ये आपका वर्किंग आपको मिल जाएगा। तो इस चीज का बेनिफिट आप जरूर से ले सकते हो। एंड अगर आपको परफॉर्मेंस बेस्ड यहाँ पर रोम चाहिए ना, तो इसके बारे में हम बात करेंगे ही आगे। बट उससे पहले एसेंस के अंदर देखोगे तो कुछ इस तरीके से आपको जो है एनिमेशन देखने को मिलेगा, जो कि काफी ज्यादा अच्छा है। वैसे इसका एक प्रो वर्जन वगैरह भी आता है, तो अगर आप प्रो यूजर हो तो आपको थोड़े ज्यादा फीचर्स मिल जाएंगे, जो कि मैंने कवर भी किए थे एक वीडियो के अंदर। यहाँ पे आइकॉन के रिगार्डिंग वगैरह आपको यहाँ पर थीमिंग की कस्टमाइजेशंस देखने को मिलती है। उसके बाद अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के रिगार्डिंग भी कस्टमाइजेशंस यहाँ पे ऐड हो चुकी है। बेसिकली आप जो है एनिमेशंस को जो कस्टमाइज है ना वो कर सकते हो। एंड ये जो है डायनेमिक आइलैंड भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। क्विक सेटिंग्स में आपको यहाँ पर ये सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे। Then gestures का सेक्शन रहेगा। उसके बाद नेविगेशन मोड के अंदर जाओगे ना तो यहाँ पे पिल की लेंथ, रेडियस और काफ़ी सारे और भी चेंजेस है जिनको आप डेफिनेटली चेकआउट करना। एडवांस रीस्टार्ट है और वॉल्यूम हैप्टिक्स आपको मिल जाएंगे, फ्लैश नोटिफिकेशंस जो कि android 14 में आपको देखने के लिए मिलते हैं। एंड ये जो है हायर एफपीएस वगैरह और गेम स्पेस का भी सेक्शन है इस रोम के अंदर। थोड़े और चेंजेस की बात कर लें तो डिस्प्ले के अंदर देखोगे तो मैं आपको थोड़े से चेंजेस चेक करवा देता हूँ। कलर्स के अंदर ये सारी प्रोफाइल्स आपको मिल जाती हैं, उसके बाद डीसी डिमिंग, एचबीएम दोनों आपको देखने को मिलेंगे और वॉलपेपर एंड स्टाइल हमने ऑलरेडी चेक कर लिया। बैटरी के अंदर बैटरी यूसेज कुछ इस तरीके से है एंड जो बैटरी कंजप्शन है भाई वो काफ़ी अच्छा है मेरा, मेरे को कहीं भी मेजर एफ यहाँ पर जो है बैटरी ड्रेन देखने के लिए नहीं मिला। और के प्रोफाइल्स आपको मिल जाती हैं जिसमें मैंने इसको परफॉर्मेंस मोड के ऊपर ही यूज़ किया है। बाकी बैटरी का विजेट अगर आप ऐड करना चाहते हो तो उसका ऑप्शन रहेगा। साउंड एंड टच में मी साउंड इन्हेंसर के साथ आपको हाई फाई ऑडियो देखने के लिए मिल जाएगा। और ऐप लॉक वगैरह I think यहाँ पे होना चाहिए। अगर हम ऐप्स के अंदर चलते हैं तो क्लोन्ड ऐप और गेम स्पेस वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एंड उसके बाद सिस्टम के अंदर वही सारे फीचर्स हैं, बाकी लाइव ट्रांसलेट है, इसका जो अपडेटर है वो भी आपको मिल जाता है। मैं अगर आपको स्पीड चेक करवाऊँ ना यहाँ पे फिंगरप्रिंट की, तो सबसे पहले आप स्क्रीन ऑन के साथ देखो भाई काफ़ी ज़्यादा फास्ट आपको देखने को मिलती है। And I guess screen off FOD यहाँ पे आपका वर्क नहीं करता, जो कि आप चेक कर सकते हो। तो फिलहाल स्क्रीन ऑफ एफओडी के बिना आपको काम चलाना पड़ेगा। अब देखो भाई यहाँ पे जो रोम है ना इसके अंदर आपका डिवाइस सर्टिफाइड आपको मिल जाता है। वाइड वन एल वन भी यहाँ पे प्रेजेंट है। थ्री डी मार्क के स्कोर्स आप चेक कर सकते हो, वाइल्ड लाइफ टेस्ट के अंदर हैं। और ये आपको यहाँ पर सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ मिल जाता है, फाइव परसेंट तक आपका सीपीयू थ्रॉटल कर जाता है। उसके बाद गीकबेंच सिक्स के स्कोर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। ये आपको एन टू टू बेंचमार्क के स्कोर्स मिलेंगे और वाइड वन एल वन आप चेक कर सकते हो। इवन गूगल फोटोज के अंदर स्पूफिंग आपको डेफिनेटली यहाँ पर रोम के अंदर मिलती है। अब गेमिंग के पर्सपेक्टिव से मैंने दो चीजें ट्राई की। सबसे पहले इवेंट में मैंने ट्राई किया जहां पे काफी ज्यादा लैग देखने को मिला और नॉर्मली मैंने यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन कर रखा था, बट स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बिना भी भाई लैग आपको मिल जाएगा। अगर आप जो है क्लासिक के अंदर जाओगे एंड थोड़े एनिमीज आपके आसपास रहेंगे ना, तीन चार भी आप मान सकते हो, तब भी जो रोम है उसके अंदर आपको एफ पी एस ड्रॉप मिलेगा। एंड उसके भी अगर आप इसको भी लेस कर देते हो, लाइक नॉर्मली आप यहाँ पर जो है गाड़ी वगैरह चला रहे हो तो उसमें भी रैंडम आपको मेजर ड्रॉप्स देखने को मिलेंगे। तो बेसिकली ये जो रोम है ये आपको गेमिंग के लिए देखने को नहीं मिलती, बट हाँ रोम के अंदर ओवरऑल यूआई की परफॉर्मेंस अच्छी है। बट अगर आप इसको गेमिंग के पर्सपेक्टिव से फ्लैश करना चाहते हो तो आपको कर्नल वगैरह चेंज करना पड़ेगा। बट हाँ रोम के अंदर जो इम्प्रूवमेंट्स है ना यूआई को लेके, वो मेरे को भाई स्पेशली काफ़ी अच्छी लगी हैं। एंड ये एक मिनिमल रोम है और मिनिमल जिनको जो है लुक चाहिए डेफिनेटली इस रोम के लिए जा सकते हो।